Hello guys, welcome back to JK Study Online. Guys मैं लाया हूं आपके लिए एक important update regarding JKPSI। JKPSI यानी सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए जो फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट यानी फिजिकल होने वाला है, उसके लिए कैंडिडेट्स को शॉर्ट लिस्ट कर दिया गया है। उसका क्या कट ऑफ रहा है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ में कितने कैंडिडेट्स को टोटल यहाँ पे सेलेक्ट किया गया है फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के लिए, वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ में ये भी डिस्कस करेंगे कि किन कैंडिडेट्स के यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में आने के। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट में जब आप वहाँ पे जाओगे तो सबसे पहले आपको रनिंग करनी होगी। तो रनिंग के लिए आपको ध्यान में रखना है 1.6 किलोमीटर्स रेस आपको कवर करनी है 6.5 मिनट्स में। आपको ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि 6.5 मिनट में आपको 1.6 किलोमीटर्स यानी 1600 मीटर वहाँ पे कवर करने हैं और उसके बाद ही आपको चेस्ट और साथ में हाइट आपकी मेज़र की जाएगी। और उसी के साथ में आपको ये भी ध्यान में रखना है कि आपको पुशअप भी वहाँ पे किए जाएंगे फिजिकल के लिए ही, फिजिकल में ही पीईटी में ही वो भी काउंट होंगे, यानी आपको 20 पुशअप्स करने हैं वहाँ पर टोटल, ठीक है। यानी 20 पुशअप्स, 1.6 किलोमीटर रेस आपको कवर करनी है 6.5 मिनट्स में और आपको 5 सेंटीमीटर चेस्ट में एक्सपेंशन भी आपको होनी चाहिए। ये मेल्स के लिए था, फीमेल्स के लिए डिफरेंट है, वो भी मैं आप, एक अलग से वीडियो लाऊंगा उनके लिए क्या क्राइटेरिया है। ये मेल्स के लिए है, तो आपको ये सब वहाँ पे करना है फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के लिए। तो आगे मैं आपको बताता हूँ कि क्या कट ऑफ रहा है इसका, ठीक है। तो टोटल वैकेंसीज जो थी वो भी मैं आपको बता दूँ, टोटल वैकेंसीज थी 1200 यानी 1200 टोटल वैकेंसीज थी, जिसके लिए 7642 कैंडिडेट्स को बुलाया गया है फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के लिए यानी पीईटी, ठीक है। तो इसके बाद क्या कट ऑफ रहा है वो भी डिस्कस करेंगे और क्या सेफ स्कोर है आपका, क्या आप फाइनल सिलेक्शन इसमें जगह बना पाएंगे या नहीं, वो भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ओपन मेरिट का जो कट ऑफ रहा है वो मैं आपको बता दूं, वो रहा है 99.39, यानी जिसके 99.39 या उससे ज़्यादा मार्क्स हैं उनको शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है ओपन मेरिट के अंदर। तो ओपन मेरिट में लगभग 600 वैकेंसीज रहेंगी आपकी, अगर हम हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन यानी एक्स सर्विसमैन को यहाँ से एक्सक्लूड नहीं करेंगे, अगर इंक्लूडेड, ठीक है। तो यानी कुछ वैकेंसी 600 में से यानी लगभग 4 टू 5% एक्स सर्विसमैन को भी जाएंगी, ये आपको ध्यान में रखना है। तो कट ऑफ ओपन का 99.39 है। इसके बाद मैं आपको बता दूं जो कट ऑफ रहा है एससी कैटेगरी का वो रहा है 85.89, यानी जिसके भी 85.898976 या उससे ज़्यादा मार्क्स हैं उनको एससी कैटेगरी में शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है। और उसके बाद एससी शेड्यूल ट्राइब का मेरिट रहा है यानी एसटी का मेरिट रहा है 77.57 लगभग, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, जिसके 77.57 या उससे ज़्यादा मार्क्स हैं उसको शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है एसटी कैटेगरी के अंदर। उसके बाद है ओएससी कैटेगरी यानी अदर सोशल कास्ट, ठीक है, ओबीसी भी इसी में काउंट होती है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसका मेरिट रहा है लगभग 88.4447 यानी 88.4447 मेरिट रहा है ओएससी कैटेगरी का, अदर सोशल कास्ट या ओबीसी भी आप इसमें काउंट करोगे। तो इसके बाद जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो है एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल या फिर इंटरनेशनल बॉर्डर जिसको हम बोलते हैं, उसके अंडर आते हैं बॉर्डर एरियाज़ के। तो उसका मेरिट रहा, जो कट ऑफ रहा है वो रहा है 89.2464, ठीक है। तो ये था एएलसी का। इसके बाद जो आरबीए का कट ऑफ है फिजिकल के लिए वो है 91.90461, ठीक है, यानी इस इतने या इससे ज़्यादा मार्क्स हैं तो उनको आरबीए के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। इसके बाद है पीएसपी यानी पहाड़ी स्पीकिंग पीपल, तो इनका जो मेरिट रहा है वो रहा है 89.18727, ठीक है, यानी इतने या इससे ज़्यादा मार्क्स हैं जिनके, उनको पीएसपी कैटेगरी में शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है। उसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है यानी इकोनॉमिकल, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस, तो इसमें 75.79468 मेरिट रहा है। और लास्ट में है एक्स सर्विसमैन कैटेगरी, ये हॉरिजॉन्टल होंगे, ये आपको ध्यान में रखना है। इनको 24.70 लिया गया है। ये डिफरेंट कैटेगरीज में आएंगे, यानी ये ईडब्ल्यूएस में भी होंगे, पीएसपी में भी होंगे और आरबीए में भी होंगे। लगभग 4% जो उनकी टोटल वैकेंसीज होंगी उसमें से 4% ईएसएम यानी एक्स सर्विसमैन होंगे। ये आपको ध्यान में रखना है। ये ओपन में भी आएंगे और तो और ये और भी डिफरेंट कैटेगरीज जैसे कि एस सी एस टीज उन सब में भी आएंगे, ये आपको ध्यान में रखना है, लगभग 4%। तो क्या सेफ स्कोर है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। लगभग इसमें जो भी आपका मेरिट रहा है, जैसे कि ओपन का मैं आपको बता दूँ 99.39, लगभग सभी को यहाँ पे जाना है, क्योंकि ऐसे भी चांसेस हैं यहाँ पर कि यहाँ पर एक और लिस्ट निकालनी पड़ जाए, ठीक है। तो फिर आप क्या करोगे अगर आप वहाँ पे फिजिकल में ही पार्टिसिपेट नहीं किया होगा आपने। तो इसीलिए हर एक कैटेगरीज का अगर आपके इस शॉर्ट लिस्ट में अगर आपका लास्ट भी नंबर आता है तो आपको उसमें पार्टिसिपेट ज़रूर करना है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप आज लास्ट नंबर पे होते हुए भी उसमें सिलेक्शन ले सकते हो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब रनिंग की बारी आती है तो उसमें सारे फिजिकली एक जैसे नहीं होते हैं। लगभग अगर 100 बंदे वहाँ पे यानी 100 कैंडिडेट्स को अगर दौड़ाया जाएगा वहाँ पर, तो उसमें से 25 टू 26 ही पास कर पाते हैं। और ये कोई एक जैसी नहीं है कि मतलब फिक्स है। इसमें भी कई बार ऐसा होगा वहाँ पे 19 ही कर पाएंगे, कई बार 35, 50 तक भी चले जाएंगे, यानी कम ज़्यादा होता रहेगा। और मैं आपको बता दूं, अगर आपका मेरिट यानी आपके मार्क्स जो हैं, आप शॉर्टलिस्ट हुए हो ओपन मेरिट में, तो ओपन मेरिट को तो जाना ही जाना है। यहाँ पे 99.39 तक अगर आपके मार्क्स हैं तो आपको रनिंग के लिए 100% जाना है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि एक और लिस्ट निकाली जाए और मेरिट और ज़्यादा कम आ जाए, लेकिन जो इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो उसको नेक्स्ट टाइम चांसेस नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि वो तो नेक्स्ट वालों को ही मिलेंगे। तो आप सिंपली आप समझ लीजिए कि अगर आप शॉर्टलिस्ट हुए हो तो पूरी मेहनत करिए और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट को पास कीजिए। पूरे चांसेस हैं कि आप लग सकते हो इसमें। और ये लेवल 6 की जॉब है, यानी एफ डबल ए से भी एक लेवल इसका ऊपर है, ये है लेवल 6, यानी आपकी स्टार्टिंग में ही 50 प्लस सैलरी रहने वाली है। तो इसलिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है अगर आप इसमें शॉर्टलिस्ट हुए हो। अगर आप, मैं ओपन मेरिट का नहीं कह रहा हूँ, मैं कोई भी कैटेगरी इसमें S C, S T, O S C, A L C, R B A, P S P या E W S, ex serviceman, सभी को पार्टिसिपेट करना है इसमें, ताकि एक फुल चांसेस रहें आपके सिलेक्शन के। ये ना हो कि कल मेरिट कम चले जाए और आपने वहाँ पे पार्टिसिपेट ही नहीं किया हो। तो गाइस यही था इस वीडियो में। I hope आपको समझ आ गया होगा सब कुछ। अगर कोई भी डाउट रहा होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा अगर डाउट्स रहे होंगे आपको। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, और उन सभी कैंडिडेट्स को जो इसमें सिलेक्ट हुए हैं उनको सबको all the very best. Thank you guys, जय हिंद।